ये जिसे जिसे तुम मेरा नौकर कह रहे हो ना, ये मेरा छोटा भाई है, ये मेरा अजीज है, ये मेरा सब कुछ है।
हमारे गुजराती में एक कहावत है कि खाना है तो चाटा भी खा लो, मगर ब्याज के साथ वापस करो।
मैं भाभी माँ को दिया हुआ वादा ज़रूर पूरा करूँगा साहब जी। मैं ज़रूर लौट कर आऊँगा। स्वर्ग आपके बिना वीरान पड़ा है साहब जी।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1990 में आई राजेश खन्ना साहब और गोविंदा की फ़िल्म स्वर्ग के बारे में। स्वर्ग फ़िल्म के बारे में हम बात करेंगे और इस फ़िल्म से जुड़ी बहुत सारी ऐसी सच्ची बातें हैं, फ़िल्म से जुड़े ऐसे Unknown फैक्ट जो बहुत ही कम लोग जानते हैं और इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है फ़िल्म स्वर्ग के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों अगर आप राजेश खन्ना साहब को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना। बात की जाए अगर फ़िल्म स्वर्ग की तो साल 1990 की सबसे बेहतरीन फिल्मों में शामिल थी ये फ़िल्म। इस साल और भी जैसे कि आमिर खान की दिल, सनी देओल की घायल, बहुत बड़ी बड़ी फिल्में रिलीज हुई थी, लेकिन स्वर्ग फ़िल्म अपनी जगह एक अलग फ़िल्म थी। इस फ़िल्म में गोविंदा का किरदार सभी को पसंद आया था और राजेश खन्ना साहब की एक्टिंग ने फ़िल्म में चार चांद लगा दिए थे। दोस्तों वैसे तो फ़िल्म स्वर्ग गोविंदा के लिए बनाई गई थी, लेकिन राजेश खन्ना साहब का भी इस फ़िल्म में एक अहम रोल था और फ़िल्म में जो उनकी एक्टिंग थी शायद कहीं ना कहीं फ़िल्म को हिट कराने में उनका बड़ा हाथ था। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस फ़िल्म में राजेश खन्ना साहब की एक्टिंग या गोविंदा की एक्टिंग, दोनों में से किस अभिनेता की एक्टिंग आपको ज़्यादा पसंद आई थी? कमेंट में ये बात ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आपको बताता हूँ फ़िल्म के बारे में। 2 मई साल 1990 में रिलीज हुई थी ये फ़िल्म और फ़िल्म में हमें नजर आए थे गोविंदा, Juhi चावला, माधवी और राजेश खन्ना साहब। फ़िल्म के डायरेक्टर थे डेविड धवन और प्रोड्यूस किया था इस फ़िल्म को नंदूजी तोलानी ने। फ़िल्म की कहानी लिखी थी नंदूजी तोलानी और अनीस बज़मी ने और म्यूजिक दिया था इस फ़िल्म को आनंद मिलिंद ने। बजट था इस फ़िल्म का तकरीबन 2 करोड़ रुपए के आसपास और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फ़िल्म ने 5 करोड़ रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 10 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा फैमिली फ़िल्म थी और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फ़िल्म से जुड़े Unknown फैक्ट के बारे में। नंबर 1, दोस्तों स्वर्ग फ़िल्म की शूटिंग 6 महीने में ही पूरी कर ली गई थी। साल उन्नीस सौ नवासी दिसंबर में फ़िल्म रिलीज होने के लिए पूरी तरह तैयार थी, लेकिन 1990 की शुरुआत में ही गोविंदा की 6 और फिल्में रिलीज होनी थी, तो इस कारण से स्वर्ग फ़िल्म मई 1990 तक विलंबित कर दी गई थी।
नंबर दो, दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डेविड धवन ने गोविंदा के साथ ज़्यादातर कॉमेडी फिल्में बनाई है, लेकिन स्वर्ग फ़िल्म एकमात्र हिट फिल्म थी डेविड धवन और गोविंदा की जो कॉमेडी नहीं थी। नंबर तीन, दोस्तों डेविड धवन के साथ गोविंदा की ये पहली हिट फिल्म थी। इसके अलावा राजेश खन्ना की आखिरी फिल्मों में स्वर्ग फ़िल्म एक बड़ी हिट थी। नंबर चार, दोस्तों राजेश खन्ना साहब के साथ गोविंदा की भी ये पहली फिल्म थी। नंबर पांच, स्वर्ग फ़िल्म में एक गाना था कैसे कटे दिन। इस गाने को मोहम्मद अजीज ने गाया था और ये गाना मोहम्मद अजीज द्वारा गाया गया उस टाइम का एक बड़ा हिट गाना हुआ था। नंबर छह और आखिरी Unknown facts, दोस्तों साल 1990 में सबसे ज्यादा कमाई करने के मामले में फिल्म स्वर्ग चौदहवें नंबर पर थी और जबकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सफल साबित हुई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप हमें कमेंट में अपनी राय जरूर बताइएगा।